हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल vastu tips Gharelu Upchar में। यदि आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।
आज हम बात करने वाले हैं साल 2023 के आखिरी चंद्र ग्रहण की। आखिरी चंद्र ग्रहण साल 2023 में कब है और उसका समय क्या है? वैदिक ज्योतिष शास्त्र में ग्रहण लगने की घटना को खगोलीय घटनाओं में माना गया है। जब भी सूर्य अथवा चंद्र ग्रहण लगता है तो केवल वह वैज्ञानिक दृष्टि से ही नहीं बल्कि आध्यात्मिक दृष्टि से भी काफी महत्वपूर्ण होता है। हम सभी जानते हैं धरती सूरज को का चक्कर लगाती है और चांद धरती का चक्कर लगाता है। जब कभी ऐसा समय आता है कि धरती, सूरज और चांद एक सीध में आ जाते हैं तो धरती चांद को पूरी तरह से ढक लेती है, जिसके कारण सूर्य की रोशनी चांद पर नहीं पहुंचती है और हमें चांद नजर नहीं आता। ज्योतिष शास्त्र में इस खगोलीय घटना का बहुत महत्व है। चंद्र ग्रहण भारत समेत विश्व के कई देशों में भी नजर आने वाला है। भारत में यह पूर्ण रूप से दिखेगा, अतः भारत में इसका सूतक काल भी मान्य होगा। आइए जानते हैं कि साल 2023 में दूसरा चंद्र ग्रहण कब लगने वाला है। कब लगेगा साल का दूसरा चंद्र ग्रहण? वर्ष 2023 का दूसरा चंद्र ग्रहण आगामी 29 अक्टूबर शुभ दिन रविवार को रात्रि एक बजकर पाँच मिनट से दो बजकर बाईस मिनट तक रहेगा। यह चंद्र ग्रहण भारत के साथ साथ दुनिया के तमाम देशों में भी दिखाई देगा। इतना ही नहीं, चंद्र ग्रहण में 9 घंटे पूर्व सूतक काल लगता है तो वहीं सूर्य ग्रहण में 12 घंटे पूर्व सूतक काल माना जाता है। ग्रहण के दौरान तामसिक चीजों का त्याग करते हुए भगवान के मंत्रों में लीन रहना चाहिए। जानते हैं सूर्य ग्रहण कहाँ कहाँ दिखाई देगा। दरअसल पृथ्वी सूर्य के चक्कर लगाती है और चंद्रमा पृथ्वी का चक्कर लगाता है, तो इस दौरान एक समय ऐसा आता है जब पृथ्वी चंद्रमा सूर्य के बीच में आ जाती है। इस दौरान तीनों एक सीधी रेखा में होते हैं। इस वजह से पृथ्वी चंद्रमा को पूरी तरह से ढक लेती है तथा चंद्रमा पर सूर्य की रोशनी नहीं आ पाती। इस घटना को पूर्ण चंद्र ग्रहण के नाम से जाना जाता है। हालांकि ज्योतिष शास्त्र के मुताबिक यह चंद्र ग्रहण भारत के अलावा Asia, Europe, Africa, America, Australia के कई देशों में देखा जा सकेगा। अब जानते हैं सूतक काल का समय क्या रहेगा चंद्र ग्रहण के दिन। पृथ्वी सूर्य के चक्कर लगाती है और चंद्रमा पृथ्वी के चक्कर लगाता है। इस बीच ऐसा समय आता है जब पृथ्वी, सूर्य और चंद्रमा एक सीध में होते हैं। पृथ्वी चंद्रमा को पूरी तरह से ढक लेती है। इसके कारण चंद्रमा पर सूर्य की रोशनी नहीं आ पाती। इसे चंद्र ग्रहण कहते हैं। साल 2023 का दूसरा चंद्र ग्रहण 29 अक्टूबर को लगेगा। साल का दूसरा चंद्र ग्रहण 29 अक्टूबर को देर रात एक बजकर छह मिनट से शुरू होगा और दो बजकर बाईस मिनट पर समाप्त होगा। ये पूर्ण चंद्र ग्रहण भारत में होगा और भारत में भी दिखाई दे। इस कारण सूतक काल भी भारत में मान्य होगा। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए ताकि मैं रोज़ नई नई वीडियो आपके लिए ला सकूं।